दोस्तों अगर आप matric pass scholarship 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कर रहे थे तो पेमेंट स्टेटस में send to department for payment दिखा रहा था। जैसा कि इससे पहले हम आप लोगों को एक वीडियो बना करके जानकारी दिए थे कि matric pass scholarship 2023 के लिए जितने भी स्टूडेंट अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और उनका जो पैसा वो अभी तक नहीं मिला हुआ है तो उनके जो है पेमेंट स्टेटस में send to department for payment का ऑप्शन शो करने लगा है। और जो भी स्टूडेंट का send to department for payment का ऑप्शन शो कर रहा था उन लोगों का जो पैसा वो मिलना शुरू हो चुका है। जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारे पास एक स्टूडेंट का डाटा है, जहाँ पर आप देखेंगे तो इनका जो पैसा वो सोलह ग्यारह दो हजार तेईस को इनके अकाउंट में क्रेडिट किया गया है। इससे पहले हम एक वीडियो बनाए थे जिसमें हम आप लोगों को बताए थे कि अगर आपका पेमेंट स्टेटस में send to department for payment का ऑप्शन शो कर रहा है तो इसका मतलब है कि आपका जो डाटा है वो डिपार्टमेंट के पास भेज दिया गया है। अब जो आपका पेमेंट है वो बहुत जल्द आपके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। तो जैसा कि अभी यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, इनका जो पेमेंट स्टेटस में पहले send to department for payment का ऑप्शन शो कर रहा था, लेकिन अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो इनका जो पैसा वो इनके अकाउंट में कल ही के डेट में क्रेडिट किया गया है सोलह ग्यारह दो हजार तेईस को। तो ऐसे में बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि हम जो है matric pass scholarship 2023 के अंतर्गत जो दस हजार रुपये की राशि दिया जाता है उसका उम्मीद छोड़ दिए हैं कि अब जो हम लोगों का पैसा नहीं मिलेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जैसा कि अभी यहाँ पर आप लाइव देख सकते हैं, कल ही के डेट में इनका पैसा आया हुआ है। तो आपका भी पैसा बहुत जल्द आपके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। अब कहेंगे कि हमारा जो पैसा वो कब तक हमारे अकाउंट में आएगा, तो देखिए यहाँ पर सभी स्टूडेंट का जो पेमेंट है वो मिलना शुरू हो चुका है। तो अब आपका जो पैसा वो एक से दो दिन के अंदर आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। या हो सकता है कि आपका जो पैसा वो एक से दो दिन के अंदर आपके अकाउंट में ट्रांसफर नहीं होता है, तो ऐसे में जो है छठ पूजा के छुट्टी के जस्ट बाद आपका पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी जो है छठ पूजा का छुट्टी भी चल रहा है। तो इसमें हो सकता है कि कुछ ही स्टूडेंट का पैसा उनके अकाउंट में ट्रांसफर हो, सभी स्टूडेंट का पैसा नहीं हो। तो ऐसे में आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं, आपका जो पैसा वो इसी मंथ में आपके अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। और अगर छठ पूजा से पहले आपका पैसा नहीं आता है तो छठ पूजा के जस्ट बाद आपका पैसा आपके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस एक छोटा सा जानकारी था कि जो भी स्टूडेंट matric pass scholarship 2023 के लिए अपना फॉर्म फिलअप किए हुए हैं और उनका जो पैसा वो अभी तक नहीं मिला हुआ था, तो उन लोगों का जो पैसा वो फिर से यहाँ पर मिलना शुरू हो चुका है। जैसा कि यहाँ पर हम आपको लाइव प्रूफ दिखाए हैं। तो अब जो आप लोग निश्चिंत हो जाइए, आपका जो पैसा है वो बहुत जल्द आपके अकाउंट में आने वाला है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो काफी ज्यादा पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।